Hello everyone, welcome to KAALKHAND YT. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग bihar gds result पर बात करने वाले हैं। बिहार का आपका gds result कब आएगा और इस साल जो है आपका कट ऑफ कितना जाने वाला है, दोस्तों इन सब पर हम डिटेल में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दे। दोस्तों चलिए सबसे पहले हम लोग कट ऑफ पे बात करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा जीडीएस का कट ऑफ कभी भी फिक्स नहीं होता है। यहाँ पे कट ऑफ जो आपका एरिया पे डिपेंड करता है, आपने जिस भी एरिया से फॉर्म डाला है वहाँ पे अगर आपका मार्क्स जो है सबसे ज़्यादा है तो आपका सिलेक्शन वहाँ से हो जाएगा, चाहे आपका नंबर 70 प्लस ही क्यों नहीं है, लेकिन अगर आपका वहाँ पे सबसे ज़्यादा मार्क्स है, आप जो है कैटेगरी के हिसाब से सबसे ऊपर रैंक कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। हालांकि अगर हम लोग एवरेज कट ऑफ के बारे में बात करें, अगर हम लोग पिछले साल के रिजल्ट के बारे में बात करें तो पिछले साल के हिसाब से अगर आपका कैटेगरी जो है एस सी एस टी है तो आपका जो अगर 85 प्लस है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं पे जिनका भी कैटेगरी ई डब्ल्यू एस है उनका 88 प्लस पे लगभग सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ जो है पिछले साल काफ़ी कम गया था, तो हो सकता है कि इस साल भी आपका कम जाए। अगर आप लोग ओ बी सी से आते हैं तो ओ बी सी का कट ऑफ लगभग जो है 88 प्लस रहता है, और वहीं पे अगर आप लोग जनरल से आते हैं तो 90 प्लस आपको मान के चलना है। तो ये आपका कट ऑफ है। हालांकि मैंने पहले ही बताया कट ऑफ कोई भी फिक्स नहीं होता, कभी-कभी आपका नंबर जो है बहुत कम है तब भी सिलेक्शन हो जाता है। चलिए अब हम लोग रिजल्ट डेट पर बात करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा बिहार का जो लास्ट फॉर्म फिल हुआ था वो जो है 14 जुलाई 2021 तक हुआ था, और ये डेट जो है एक्सटेंड करके किया गया था क्योंकि पहली बार जो है काफ़ी लोग अप्लाई नहीं कर पाए थे, तो ऐसे में दोबारा से मौका दिया गया था। तो यहाँ पे मिनिमम 90 दिनों का वक्त रिजल्ट आने में लगता है, तो कम से कम जो है अक्टूबर तक का टाइम तो लगेगा ही। हालांकि आपको बता दें कि इस साल जो और जितने भी स्टेट है सभी का रिजल्ट आने में लगभग 5 मंथ से ज़्यादा लग चुके हैं। और कई स्टेट का रिजल्ट जो है अब 5 मंथ के बाद आया, जैसे कि झारखंड है और स्टेट है, और कई स्टेट का रिजल्ट तो 5 मंथ से भी ज़्यादा हो चुका, अभी तक नहीं आया है। तो ऐसे में हो सकता है कि बिहार का भी रिजल्ट जो आपका आने में टाइम लगे और कम से कम अक्टूबर से लेकर के दिसंबर के बीच में आ जाए। तो जैसे ही आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।